दोस्तों, सेशन शुरू करने से पहले हमने आपको दो दिन के लिए ऑफ़र दिया था, यानी कि कल और आज पाँच बजे तक। दोस्तों, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी पेमेंट नहीं हुई है, जिनकी वजह से ये ऑफ़र आज दस बजे तक वैलिड रहेगा। और इसमें हमने आपको तीस दिन में तीस प्रैक्टिस सेट और केवल तीस रुपये में आपके लिए अवेलेबल कराई। और इतने कम रुपए में इतना सारा डाटा, यानी कि टोटल आपके साढ़े सात सौ क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। और अब तक हमने दो सेट डाल दिए हैं, जिन भाइयों ने ज्वाइन किया, मैं विश्वास दिलाता हूँ मैं आगे और भी ज़्यादा मेहनत करूँगा उनके लिए, जितना होगा इतना ज़्यादा करूँगा, क्योंकि एक एक क्वेश्चन से सिलेक्शन रुकता है, एक एक क्वेश्चन से सिलेक्शन हो जाता है। तो बिल्कुल एक भी क्वेश्चन नहीं कटने दूंगा अच्छे लेवल का जो भी आपका बनेगा। बाकी सभी अपना परिवार है, और जिन भाइयों ने ज्वाइन नहीं किया वो अलग बात है, प्लेलिस्ट में हमने बहुत सारी वीडियो डाली हैं, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और जिस भाई को ज्वाइन करना है वो भी आज दस बजे तक ज्वाइन कर सकता है, इस नंबर पर हमें मैसेज कर सकता है। और केवल तीस रुपये आपको पे करने हैं, व्हाट्सअप आपको यहाँ से करना है। और अगर आप आज ज्वाइन नहीं करते तो कल से आपकी साठ रुपये फीस इसकी लग सकती है, क्योंकि लगेगी, लग नहीं सकती, हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, क्योंकि डाटा बहुत ज़्यादा है, वो भी इतने कम रुपये में हम दो दिन के लिए ही हमने अवेलेबल कराए, आपकी ज़्यादा डिमांड आई थी। और दोस्तों CET पक्का होगा, मैं फिर से कह रहा हूँ, आपको तैयारी करनी है। मैं नहीं चाहता कि आप मेरे भरोसे बैठें, आप कहीं से भी पढ़ें, जो भी आपको अच्छा लगे आप वहाँ से तैयारी कर सकते हैं, हम किसी को फोर्स नहीं कर रहे हैं। बाकी सिलेक्शन ले लें, सबसे बड़ा मुद्दा यही है। अगर आपको अपने घर वालों का सपना पूरा करना है, आगे बढ़ना है, कोई नहीं पूछेगा कि आपने कहाँ से पढ़ा है, कैसे पढ़ा है, क्या किया। अगर सिलेक्शन हो जाता है तो आपकी जो कामयाबी है वो आपके कदमों में रहेगी भाई, ठीक है ना। तो इस सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं और पहला क्वेश्चन आपके सामने है। महमूद गजनवी ने जब थानेसर पर आक्रमण किया उस समय वहां का शासक कौन था? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो आपके थे जयपाल। कौन थे शासक? जयपाल थे। तो ये एक आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है हम कह सकते हैं। और महमूद गजनवी ने, मैं आपको बताता हूँ, एक हासी स्थान है, कौन सा हासी है जो पहला पुलिस जिला है, और ये आपका कहाँ पर है? हिसार में है। इसको अपनी राजधानी बनाया था। बाबा शेख फरीद ने भी हासी को राजधानी बनाया, और एक द्रुपद थे राजा, उसने भी उसको अपनी राजधानी बनाया, और जॉर्ज थॉमस की भी राजधानी थी हासी। तो हासी को तलवारों का किला भी कहते हैं, असीगढ़ के किले के नाम से भी जानते हैं, और बारहवीं शताब्दी से इसका संबंध रहेगा। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा भाई, ठीक है। पश्चिम जगत का वृत्तांत नामक ग्रंथ की रचना किसने की है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, पश्चिम जगत के वृत्तांत नामक ग्रंथ की रचना किसमें, यानी किसमें की गई, तो इसका जो राइट बनेगा सी यू की, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। गुजवी का नाम बदलकर Guru Jambheshwar university of science and technology नामक कब कर दिया गया? ऐसे क्वेश्चन आते हैं और बिल्कुल सही क्वेश्चन है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा सत्रह मार्च दो हज़ार छह, तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा।
मिर्जापुर का टीला किसे कहते हैं? तो अच्छा क्वेश्चन है, मिर्जापुर का टीला किसे कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा, मिर्जापुर का टीला बोलते हैं करण का टीला। कौन सा करण का टीला? कहाँ पर है करण का टीला? कुरुक्षेत्र में है। गऊ करण तालाब रोहतक में है। करण का कोट भट्टू कला फतेहाबाद में है। कल्पना चावला तारामंडल कुरुक्षेत्र में है और करण का तालाब करनाल में है। तो इसका जो राइट बनेगा ए बिल्कुल इसका राइट रहेगा। और दोस्तों जितने भी हमारे प्रैक्टिस सेट है, ऑफिशियल जो साइट है वहाँ से हम डाटा यानी कि सबमिट कर रहे हैं। विकीपीडिया, नेट, गूगल वगैरह से, किताबों से बहुत सारा जो भी डाटा है हम वहाँ से यानी कि इकट्ठा कर रहे हैं और आपके लिए अवेलेबल करा रहे हैं। एरर फ्री डाटा है, कोशिश यही है अब की बार कि एक भी क्वेश्चन गलत ना हो। भगवानपुर का टीला जो कि कुरुक्षेत्र में, उसका क्षेत्रफल कितना है? तो ये एक आसान क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट बनेगा 1244 वर्ग किलोमीटर है। भगवानपुर से यानी कि बहुत प्रकार की कलरफुल यानी कि जो चूड़ियाँ मिली थी, आसमानी रंग, नीले रंग की, ग्रीन की, या फिर आपकी तांबे की चूड़ियाँ भी यहीं से मिली, आपको ध्यान रखना है। तो ए बिल्कुल इसका राइट बन जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा टीला सैंतालीस हज़ार सौ वर्ग मीटर में फैला हुआ है? तो कौन सा फैला हुआ है? चार ऑप्शन आपके पास में है और बिल्कुल हमेशा की तरह अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर बनेगा सीसवाल। सीसवाल को प्राचीन समय में आदमपुर के नाम से जानते थे और ये आपका कहाँ पर है? हिसार में है और उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी डॉक्टर सूरजमन के द्वारा खोज की गई है। महाराजा अग्रसेन ने किस स्थान को अपनी राजधानी बनाया? तो बिल्कुल एक आसान क्वेश्चन है, अग्रोहा। अग्रोहा आपका कहाँ पर है? हिसार में है और यहाँ से नौवीं शताब्दी की प्राचीन समय की ईंट मिली है जिस पर संगीत के साथ स्वर लिखे हुए हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। हिसार, मीठाथल भिवानी में, हांसी आपका हिसार में है। हरियाणा प्रदेश में मैथ्यू आयोग की स्थापना कब हुई? बिल्कुल जबरदस्त और अच्छे लेवल का क्वेश्चन है और एग्जाम में ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। इसका जो राइट आंसर बनेगा उन्नीस सौ पचासी में। कब हुई है? उन्नीस सौ पचासी में। तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है, सी बिल्कुल सही है। मुसलमान और रागड़ों ने अठारह सौ सत्तावन क्रांति की शुरुआत कहाँ से की? तो इन्होंने कहाँ से शुरुआत की है? इसका जो राइट आंसर बनेगा रोहतक से। कहाँ से? रोहतक से। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन रहेगा। दलेल खान ने फर्रुखनगर को किस आकृति में बसाया था? तो ये भी एक आसान है और बिल्कुल अच्छे लेवल का क्वेश्चन हम कह सकते हैं। इसका जो राइट आंसर रहेगा अष्टभुजी में। फर्रुखनगर आपका कहाँ पर है? गुरुग्राम में है भाई, ठीक है ना। तो यहाँ से भी एग्जाम में कई बार क्वेश्चन बने हैं और आगे भी बन सकते हैं। गुरुग्राम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कब हुई? देखो देश में और अंबाला में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरू होती है क्रांति, लेकिन हरियाणा का एक स्थान ऐसा है जहाँ पर तीन दिन बाद इस क्रांति की शुरुआत होती है, तो वो है आपका गुरुग्राम तेरह मई अठारह सौ सत्तावन। तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बन सकता है ये क्वेश्चन आपके लिए। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय छछरौली का शासक कौन था? तो बिल्कुल ये भी आया, छछरौली का दूसरा नाम भी पूछता है कई बार, तो ये शासक आपका कौन रहेगा? कलसिया राजा के नाम से। इसे कलसिया की उपाधि दी गई थी उन्नीस सौ चार में अंग्रेजों के द्वारा, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसे रानी की खिड़की के नाम से भी जान सकते हैं। और छछरौली न्याय के लिए काफ़ी प्रसिद्ध थी, प्राचीन समय में लाहौर तक न्याय के लिए जाने जाते थे।
छछरौली सबसे ज़्यादा वर्षा के लिए प्रसिद्ध आपका यमुनानगर में है और छछरौली का विद्रोह 1818 में हुआ और जोध सिंह इसका नेतृत्व करता था। 1818 में रानिया का विद्रोह भी हुआ है और रानिया आपका सिरसा में है, जिसका नेतृत्व करता था जावेद खान। तो ये आपको ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। कोटला की पहाड़ी हरियाणा के किस जिले में है? तो कोटला, संगेल और जीना, ये सभी आपके कहाँ पर है? तो मेवात में भाई, कहाँ पर है? मेवात में है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अम्बाला और कैथल जिले की मिट्टी का रंग कैसा है? तो ये एग्जाम में बना भाई। देखो कई बुक में ना ये आपको पीली मिट्टी मिलेगा, पीली धूसर मिट्टी मिलेगा, लेकिन हमने ज़्यादातर जो देखा पीली धूसर ही आपको दिखाई देगा, तो ये आपको ध्यान देना है। बाकी पीली मिट्टी भी है कई बुक में, लेकिन ये मेरे हिसाब से पीली धूसर इसका राइट आंसर होना चाहिए। एशिया की सबसे लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर किस जिले को छूती है? तो बिल्कुल इसका जो राइट बनेगा तो सिरसा को छूती है। किसको? सिरसा। और ये पश्चिम का आखिरी गांव है इसका चौटाला, और ये पाकिस्तान के बिल्कुल सबसे नज़दीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ से बन सकते हैं। यमुनानगर हरियाणा कितना प्रतिशत गन्ना का उत्पादन करता है? एक आसान और सिंपल क्वेश्चन, अकेला करता है 27%। और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, और कमेंट करके आप हमें बताएंगे गन्ना प्रजनन केंद्र आपका कहाँ पर है और कब उसकी स्थापना हुई है, तो आप हमें मैसेज करके ज़रूर बताएं भाई, ठीक है। हरियाणा का सिरसा जिला गेहूं का कितना प्रतिशत उत्पादन करता है? तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा। ये ए बिल्कुल इसका राइट रहेगा। सिरसा को गेहूं का कटोरा भी कहते हैं। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। सबसे ज़्यादा होता है सिरसा में। सबसे बड़ा जिला भी सिरसा है, बयालीस सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। छोटा जिला आपका फरीदाबाद रहेगा सात सौ इकतालीस, दूसरा पंचकुला है उसके बाद आठ सौ अट्ठानवे, और उसके बाद सिरसा के बाद छोटा है आपका हिसार उनतालीस सौ तिरासी। तो ये आपको ध्यान रखना है। खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय के पोर्टल के नवीनतम अपडेट के अनुसार हरियाणा भारत में सबसे बड़ा उत्पादक है, तो किसका उत्पादक माना गया है? तो ये बन जाएगा आपका गाजर का। किसका? गाजर का। और ये सबसे ज़्यादा रेवाड़ी में रहेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। एक अच्छा क्वेश्चन है। हल्दी का सबसे अधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो ये भी एक सिंपल और आसान क्वेश्चन है, हर कोई इसका आंसर दे सकता है। यमुनानगर, मिर्च पूछ ले यमुनानगर, गन्ना पूछ ले यमुनानगर, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं भाई, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल इसका राइट रहेगा। संपूर्ण हरियाणा के सभी गांवों में बिजली कब पहुंच गई? तो ये भी एक सिंपल और आसान क्वेश्चन हम कह सकते हैं। तो ये था 29 नवंबर 1970 और आखिरी गांव था उचानी कला, और ये कहाँ पर था? करनाल में। सबसे पहले बिजली का विकास पंचकुला में हुआ। सबसे ज़्यादा बिजली का उत्पादन करता है झज्जर जिला। और पहला सौर ऊर्जा पार्क नौलखा पानीपत में, 20 सौर ऊर्जा पार्क है 18 जिलों में, तो ये आपको ध्यान रखना है। हरियाणा में अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी की स्थापना कब हुई? तो बिल्कुल इसका जो राइट बनेगा हरेरा के नाम से भी ये एग्जाम में बन सकता है। तो चार ऑप्शन आपके पास में है, तो ये आपको ध्यान रखना भाई, ठीक है ना। एजेंसी की हम बात कर रहे हैं, स्थापना कब हुई है, मुख्यालय अगर हरेरा की हम बात कर रहे हैं, अगर आपसे पूछ ले मुख्यालय तो पंचकुला में उन्नीस सौ सत्तानवे, लेकिन इसके अकॉर्डिंग इसका जो राइट आंसर रहेगा 1977, तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है।
राजीव गांधी अक्षय ऊर्जा पार्क हरियाणा में कहाँ पर? आसान क्वेश्चन है बिल्कुल, तो ये आपका गुरुग्राम में बन जाएगा, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। कौन सी पंचवर्षीय योजना में सबसे अधिक बिजली का उत्पादन हुआ? तो सही आंसर देना, चार ऑप्शन आपके पास में है। इसका जो राइट आंसर रहेगा ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। कौन सी रहेगी? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। हरियाणा में दूसरी नाभिकीय विद्युत केंद्र की स्थापना कहाँ पर की जा रही है? दोस्तों अगर आपको लगता है कि यहाँ से हम प्रैक्टिस सेट के द्वारा अच्छे लेवल की और भी तैयारी कर सकते हैं, जो भाई एक नंबर दो नंबर से रह जाते हैं मैं उनके लिए बोल रहा हूँ खासकर, या फिर जिन्होंने कभी तैयारी नहीं की है प्रैक्टिस सेट के अकॉर्डिंग वो तैयारी जरूर करें। आपको अपनी गलतियों का पता लगेगा कैसे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। और मात्र तीस रुपये चार्ज है, स्क्रीन पर आपके सामने नंबर है, व्हाट्सअप करना। डेली एक रुपये बनता है चार्ज, तीस दिन आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, तीस सेट मिलेंगे और केवल तीस रुपये में। भाई आगे आपकी मर्जी है, केवल आज के लिए ऑफर है। तो इसका जो राइट आंसर बन जाएगा तो ये आपका बनेगा भिवानी। तो दोस्तों एक छोटी सी क्लास थी, अगर आपको रियल वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर करें, और जो नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं फिर से कह रहा हूँ, समय पर अब एग्जाम होगा, ज़्यादा समय नहीं है, तैयारी करते रहें, आगे बढ़ते रहें, और बीच बीच में हम आपके लिए वीडियो डालते रहेंगे, प्रयास करते रहेंगे। बाकी सेट ज़रूर ज्वाइन कर लें, इतना कह सकता हूँ। तीस आप तीस रुपये आप एक दिन में कहीं भी कैसे भी खर्च कर सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।